कार्यक्रम में श्रोताओं हमारे आज के मेहमान हैं वृद्ध रोग विशेषज्ञ और परामर्शदाता डॉक्टर जयराज हंसपाल। आपसे बातचीत का विषय रहेगा वृद्धावस्था और उससे संबंधित रोग। डॉक्टर हंसपाल, कार्यक्रम में आपका बहुत बहुत स्वागत है। हम सभी जानते हैं कि वृद्धावस्था जीवन की एक बहुत ही महत्वपूर्ण अवस्था है और हम जानते हैं कि हर किसी को वृद्ध होना है। वृद्धावस्था में जहां हम अपने जीवन के तमाम लक्ष्यों को प्राप्त कर चुके होते हैं, वहीं हम अनुभव से भरपूर होते हैं। लेकिन ये ऐसा काल है जब हमारा स्वास्थ्य अगर ठीक है तो सब कुछ अच्छा रहता है और अगर हम शारीरिक और मानसिक रूप से स्वस्थ नहीं हैं तो ये काल बहुत ही कठिन भी हो जाता है।
बिल्कुल।
क्योंकि हम देख रहे हैं कि हमारे समाज में एकाकीपन बढ़ रहा है, संयुक्त परिवारों की जो प्रथा है वो टूट चुकी है, एकल परिवारों में बदल चुकी है। तो ऐसे में जो वृद्धावस्था का जीवन है आजकल जो चल रहा है, आप जो कि वरिष्ठ परामर्शदाता हैं और पहले के लोगों ने जो जीवन जिया है उसमें आप किस प्रकार का अंतर देखते हैं?
देखिए जी, पहले और अभी के जो वृद्धावस्था के जीवन शैली जो है और जैसे इनका जीवन चल रहा है उसमें बहुत फ़र्क है। हम देखते हैं कि पहले एकजुटता होती थी परिवार में, दुख सुख बांटा जाता था और वृद्धावस्था में अगर मैं मानूं तो 25 परसेंट ही जो जिसे कहते हैं कि फिजिकल बीमारियां, उसका रोल होता है। मानसिक शांति और मानसिक रोग और सामाजिक जो तकलीफ़ें होती हैं उसको वो कवर अप कर देता था। जब हम इकट्ठे रहते थे, आपस में प्रेम रहता था, बच्चे दादा के साथ खेलते थे, पोते, तो एक अलग आनंद का एक होता था, बच्चे मानते थे उनको। तो हमेशा ये बहुत एक बड़ा रोल होता है कि वृद्ध अवस्था में जो एक इंसान की पोजीशन है, उसके परिवार का एक महत्वता है, उनको एक हमें रिस्पेक्ट देना है। अगर वो चीज़ रिस्पेक्ट दें, बेशक काम हम अपना करते रहें, ऐसा नहीं कि वृद्ध लोग हमेशा अटकलें लगाते हैं हमारी जीवन शैली चलने के लिए, पर वो क्या मांगते हैं, वो मांगते हैं कि हमें मेरा रोल जो है या मेरी महत्वता है वो थोड़ा बरकरार रहे, जो कि आजकल एकल परिवार में और ये सारी चीज़ों में बहुत ही ज़्यादा कमी हम महसूस कर रहे हैं, जिसकी वजह से अगर इंसान मानसिक रोग से परेशान है तो मैं मानता हूँ वो शारीरिक परेशानी से, रोगों से बहुत ज़्यादा उसका महत्व होता है, क्योंकि उसकी जीवन शैली जिसे कहते हैं क्वालिटी ऑफ लाइफ, उस पर बहुत बड़ा असर करता है।
जी बिल्कुल सही आपने कहा कि आज का जो वृद्ध है वो चाहता है कि उसको नज़रअंदाज ना किया जाए, उसके जीवन में जो भूमिका है वो बरकरार रहे और उसके परिवार के सदस्य, उसके करीबी जो हैं उसको महत्व दें।
बिल्कुल। हाँ जी।
और आपने ये बहुत अच्छी बात कही कि अगर मानसिक रूप से कोई बुजुर्ग परेशान है तो शायद वो शारीरिक रूप से भी ज़्यादा कठिन दौर उसके लिए है, क्योंकि अगर मानसिक स्वास्थ्य ठीक है तो हम शारीरिक बीमारियों से लड़ सकते हैं। डॉक्टर जयराज हंसपाल, हम जानना चाहेंगे कि वृद्धावस्था में मुख्य तौर पर कौन-कौन सी शारीरिक या मानसिक या सामाजिक समस्याएं बुजुर्गों को झेलनी पड़ती हैं?
जैसे कि पहले हम बात करें शारीरिक तकलीफ़ों की, शारीरिक रोगों की, तो कुछ ऐसे रोग होते हैं जो पहले से चलते आ रहे होते हैं, कुछ वृद्धावस्था में होते हैं रोग। जैसे पहले से हम कह सकते हैं मधुमेह हो, डायबिटीज़ जिसको कहते हैं, हाइपरटेंशन कहते हैं, फिर कोई हार्ट की कोई प्रॉब्लम चल रही हो पहले से, कोई न्यूरोलॉजिकल प्रॉब्लम, नसों की तकलीफ़ें चल रही हों, तो आँखों की तकलीफ़ें हैं, बड़ी कॉमन है। रादर 80 से भी ज़्यादा परसेंटेज के लोगों को कैटरेक्ट या उससे संबंधित नेत्र की बीमारियाँ पाई जाती है। 40 परसेंट के करीब जो हैं वो हमारे आर्थराइटिस कह दो या हड्डी संबंधित रोग जो हैं उनसे ग्रस्त होते हैं। बाकी 18 परसेंट, सोलह परसेंट इस तरह से अलग अलग बीमारियों से ग्रस्त रहते हैं। और कुछ बीमारियाँ जो पुरानी चलती आती है जिसको हम क्रॉनिक डिजीजेस कहते हैं, वो मान के चलें आज के दौर में हर पाँच में से चार जो वृद्ध हैं उनको ये बीमारी से वो ग्रस्त हैं। दूसरी हम बात करें अगर मानसिक रोग या मनोवैज्ञानिक रोग कह दीजिए, उसमें जैसे कि कोई ऐसी बीमारी है जिसको हम कुछ नहीं कर सकते, जैसे अल्जाइमर डिजीज बताते हैं या पार्किंसन बताते हैं, या कुछ और ऐसे फीलिंग आती है जैसे सुसाइड की फीलिंग होनी, ये भी मानसिक रोग का एक अंत वो सोचते हैं कि मुझे कहीं किसी की जरूरत नहीं है तो मैं क्यों यहाँ पे रहूँ, तो इससे ज़्यादा मैं अपना जीवन नष्ट कर देता हूँ। तो इस तरह से फीलिंग आनी, ये सब मानसिक रोग होती है जिसका मैंने बताया है कि शारीरिक रोग से बहुत ज़्यादा गहरा असर है। और जहाँ हम बात करते हैं सामाजिक रोग, तो उसमें अकेलापन ले लीजिए आप, ठीक है। और फिर इस तरह से कंडीशन है जैसे कि हम एक और एक चीज़ होती है जिसे कहते हैं हम जेरियाट्रिक एब्यूज, या जो ओल्ड एज के लोग होते हैं वृद्ध के, उनको उन पे उत्पीड़न की जाती है। जैसे हमने सुना होगा कि बाल उत्पीड़न, ठीक है, महिला के प्रति उत्पीड़न, तो एक बहुत बड़ा रोल है जो कि वृद्ध अवस्था में भी उत्पीड़न किया जाता है, उनको मारा जाता है, लताड़ा जाता है, ठीक है। तो ये सारी चीजें जो हैं ये सारे सामाजिक रोग में आती है।
इस पे भी हम चर्चा करेंगे कि बुजुर्गों का जो उत्पीड़न होता है, लेकिन पहले हम जानना चाहेंगे कि जब हम वृद्धावस्था की ओर बढ़ रहे होते हैं तो हमें किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए ताकि शारीरिक कष्ट ना हो।
देखिए, हमें आजकल के दौर में मैं सभी को कहता हूँ कि वृद्ध अवस्था की अपनी तैयारियाँ आप 40 साल से लेट टू लेट, ये सबसे मैं बता रहा हूँ कि 40 साल से हमें अपने बुढ़ापे की तैयारियाँ शुरू कर देनी चाहिए। रादर इससे पहले करें, 30 साल से तो और अच्छा है। अब तैयारियाँ कैसे करें? तैयारियों में सबसे ज़रूरी है कि हमारी जीवन शैली, वो जीवन शैली देखिए सीधा एक चीज़ है कि जितना आप ध्यान रखेंगे और जितनी आपकी तैयारी अच्छी होगी उतना आपका बुढ़ापा या वृद्ध के वर्ष हैं वो आपके अच्छे निकलेंगे, हंसी खुशी आप अपना जीवन व्यतीत करेंगे। इसमें सबसे मुख्य होता है कि जैसे आप नियमित रूप से व्यायाम करें, अपना स्वभाव, ये मैं बता रहा हूँ सबसे ज़रूरी है। व्यायाम से भी जरूरी, मैंने बताया ना, व्यायाम तो वो हो गया ना एक्सरसाइज के आपका शारीरिक रोग, पर मानसिक रोग के लिए क्या जरूरी है? आपका व्यवहार। आप किस तरह से समाज में आपकी क्या पोजीशन है, क्या समाज में आपकी इसलिए पोजीशन है क्योंकि आप बड़े बहुत बड़े अफसर हैं कि आप सप्रेम सबसे बात करते हैं, इसलिए आपकी समाज में आज इतना अच्छा स्थान है। वो आपको जिसे कहते हैं ना सेल्फ एनालिसिस, वो आपको करना बहुत जरूरी है। और अगर इन केस इस तरह का स्वभाव हो, जैसे भाई किसी को कह सकता हूँ कि बुरे शब्दों में बात करनी, अकड़ कर बात करनी, शो करना कि हाँ भाई मैं आपसे ज़्यादा अच्छे स्थान में हूँ, ये सारी चीज़ें। अच्छा, गुस्सा और डांट से बात करनी, ये सारी चीज़ें आपको अभी जब आपकी जवानी युवा के आपके वर्ष होते हैं तब तक तो ठीक ठीक चलता आता है, पर जैसे आपका बुढ़ापा आ जाता है इसका खामियाजा ना आपको भुगतना पड़ता है, क्योंकि आज आपकी पोजीशन है, इसीलिए आज आपको लोग पूछ रहे हैं। अब जैसे बुढ़ापा आएगा तो लोग आपसे जिसे कहते हैं साइड होना या कटना शुरू कर देते हैं कि अरे इनका तो स्वभाव अच्छा नहीं, हम और किसी से कुछ करवा लेंगे। फिर उनको फील होता है कि देखिए आज किसी समय पे लोग मेरे आसपास होते थे, आज मेरे को कोई पूछने वाला नहीं है। तो इसका सबसे बड़ा रोल है कि आपका स्वभाव, और स्वभाव को आप कोशिश करिए, कहते हैं ना कि it is never too early never too late to learn. तो जब भी आपको इस तरह से लगे तो आप अपना स्वभाव जरूर, आपके परिवार के लोग, आपके मित्र, ये सब आपको बताएंगे, अपना स्वभाव अच्छा रखें। जितना सप्रेम और जितना आप लोगों से बात करेंगे अच्छी भाषा में, अच्छे शब्दों से, प्यार से, प्रेम से बात करेंगे तो लोग हमेशा अंतिम सांस तक आपके साथ रहेंगे।
ये आपने बात बहुत अच्छी बताई कि अगर व्यवहार हमारा अच्छा है और हम सबके साथ बहुत मधुरता से बातचीत करते हैं तो समाज में और परिवार में हमारी जो स्वीकार्यता है वो बढ़ जाती है और यही आगे हमको पे भी करती है।
बिल्कुल।
अगर हमारा व्यवहार अच्छा है। यानी हमारा व्यवहार इस तरह का होना चाहिए कि हम किसी भी परिस्थिति में समायोजन कर सकें, एडजस्ट कर सकें।
बिल्कुल।
तो डॉक्टर साहब, ये तो आपने बताया कि सबसे पहले आपने बताया कि हम व्यायाम करें, जीवन शैली में व्यायाम का बहुत बड़ा महत्व है, आपने व्यवहार की बात भी की, इसके अलावा क्या कुछ और कहना चाहेंगे?
इसके अलावा जो भी आपको बीमारियां हैं, जैसे बताते हैं कि जैसे डायबिटीज़ आप ले लें, मधुमेह ले लें हैं, तो विज्ञान बताती है कि अगर आपके माता या पिता किसी दोनों में से किसी एक को अगर डायबिटीज़ है तो 40 से 50% चांस है कि आप डायबिटिक होंगे या हो सकते हैं। और अगर दोनों माता पिता को आपको डायबिटिक्स हैं या मधुमेह के रोग से ग्रस्त हैं तो 90% तक चांस है कि आप डायबिटिक हो सकते हैं। तो ये आपको पहले 30 साल 40 साल की उम्र में जब आप होते हो तो आपको पता चल जाता है कि भाई मेरे माता पिता दोनों डायबिटिक हैं या कोई एक है। तो उसकी तैयारियां जो है वो आपको अपने हिसाब से करना है। अपना जो खान पान है वो एक पौष्टिक खाना खाना है, ज़्यादा नमक नहीं खाना, ज़्यादा मीठा नहीं खाना, ज़्यादा पानी पीना, ये सारी चीज़ें, फाइबर रिच डाइट जिसको कहते हैं, जिसे कहते हैं साबुत दालें, बीन्स, ये सब का सेवन करना, जो आपका ये ज़्यादा जंक फूड जिसे कहते हैं वो नियमित, ठीक है कभी मन करता है हफ्ते में एक बार, दो हफ्ते में एक बार खाना, इससे कोई तकलीफ नहीं, पर उसको वो ना बनाएं कि हाँ भाई इसी से ही मुझे ये ज़्यादा अच्छा लग रहा है, ये टेस्टी लग रहा है तो इसी में कंटिन्यू करो। ये सारी जो चीज़ें इकट्ठी कर रहे हैं आप अपने बुढ़ापे में तकलीफें देने के लिए, क्योंकि इसका पक्का कोई ना कोई जो है दुष्परिणाम आपके शरीर पर पड़ता ही है। इसलिए पौष्टिक खाना खाना, नियमित व्यायाम करना, अच्छे मधुर वाणी में लोगों को मदद करने का स्वभाव बनाना और अपना रेगुलर स्क्रीनिंग जिसे कहते हैं बीमारियों की, कैंप लगते रहते, स्क्रीनिंग होती रहती है कि बीच बीच में मैं टेस्ट करा लूं, ये सब 50 साल के बाद का चीज़ें हैं कि मैं एक रेगुलर, ज़्यादातर आजकल तो 40 साल के बाद ही लोग रेगुलरली अपना एक नियमित स्क्रीनिंग टेस्ट कराते हैं कि कहीं मुझे कोई बीमारी तो नहीं है। तो ये सब चीज़ों का ध्यान रखना है।
बिल्कुल। हाँ, डॉक्टर हंसपाल, आपने बिल्कुल सही कहा कि हम तैयारी करें और स्वास्थ्य के प्रति बहुत ज़्यादा जागरूक रहने की आवश्यकता है और 50 वर्ष के बाद तो ये ज़रूरी हो जाता है कि प्रॉपर मॉनिटरिंग हो, हमारे शा, जो शारीरिक जांचें हैं वो प्रॉपर तरीके से हों और हमें पता चले जाए कि क्या भविष्य में या वर्तमान में ही हम किसी बीमारी से ग्रस्त तो नहीं है और उसका निदान हमें तुरंत करवाना चाहिए।
बिल्कुल। बिल्कुल।
आपने कहा कि बुजुर्गों का उत्पीड़न भी बहुत होता है वृद्धावस्था में, तो ऐसा क्यों है डॉक्टर साहब और ये क्यों हो रहा है?
हाँ जी। देखिए जी, उत्पीड़न का सीधा संबंध स्वभाव से होता है। किसी की मानसिकता क्या है, ये आप बाल उत्पीड़न ले लीजिए, महिला का उत्पीड़न ले लीजिए या बुजुर्गों का उत्पीड़न ले लीजिए। इसमें ये होता है कि उत्पीड़न आदमी क्यों कर सकता है दूसरे पे, जब दूसरा ही कमजोर हो, आपको उनकी जरूरत नहीं है, आप उन पे हावी हो सकते हैं, तो उत्पीड़न का जन्म होता है। यही चीज बुढ़ापे में हमारे भारत में भी अब धीरे धीरे करके बहुत शुरू ये हो गया है। किसी भी बुजुर्ग जो आपके पास, उनको मारना, क्योंकि आज का बुजुर्ग जो पहले का बुजुर्ग आपका मददगार था, आपको पैसे देता था, आपको पढ़ा लिखा के बड़ा किया है, आज आप नौकरी कर रहे हैं, वही बुजुर्ग आज आपके लिए बोझ हो जाता है। ठीक है भाई, वही बात होती है, अपना बेटा अगर अपने माता पिता के लिए बोझ नजर आ रहा है, ऐसा हो रहा है, तो आपकी बीवी भी डेफिनेटली उसी विचार पे जाएंगी। और उनको मारना, खाना नहीं देना, उनका तकलीफ, कोई शारीरिक रोग हुआ, बीमार हुए, अस्पताल में दिखाना करना, जैसे आजकल कोरोना में हुआ, कोरोना में भी उत्पीड़न हुआ है। हमें दो तीन चीजें इस तरह से हुई है कि उत्पीड़न हुआ, कोई जा नहीं रहा उनके पास, ठीक है भाई, ये तरीका तो नहीं हुआ कि आप नहीं जाइए, कुछ ना करिए, कोई ना कोई साधन से किस तरह का। बहुत ऐसे लोग हैं जिन्होंने उठा उठा के अपने माँ बाप को अस्पताल पहुंचाया किया। तो ये सारा स्वभाव जो है उत्पीड़न का तब आता है जब आपका मानसिकता, वही मैं कह रहा हूँ ना कि आपकी मानसिकता इतनी अच्छी होनी चाहिए कि आप मददगार रहें और सबको लेके चलें, ताकि उत्पीड़न का सवाल ही नहीं पैदा हो। पर इस तरह से ऐसी होती हैं उत्पीड़न। ओल्ड एज होम्स हैं, उसमें बहुत ज़्यादा उत्पीड़न होती है, उनको खाने के लिए कहते नहीं है तो मारते हैं, करते हैं। तो हमारे सामने ऐसी जगहों में सिंस मैं ये सारी चीज़ों के साथ मेरा संबंध रहा है, तो मैं ये चीज़ें देखता हूँ कई जगह ये सारे से उत्पीड़न का जन्म होता है।
जी बिल्कुल। डॉक्टर जयराज हंसपाल, आप एकमात्र वृद्ध रोग परामर्शदाता हैं, आपका लंबा अनुभव है, तो जीवन की जो गुणवत्ता है उस बुढ़ापे में, वृद्धावस्था में बरकरार रहे, इसके लिए क्या सलाह है आपकी?
सलाह मेरी इस विषय में यही है कि वही जैसे मैंने बताया था, अपनी वृद्धावस्था की अच्छी तैयारी करें। ठीक है, जैसे वो नहीं होता हम कहीं जाते हैं या कहीं परीक्षा देते हैं तो कैसे पूरी तैयारी करते हैं ताकि हम पास हो, अच्छा रहे। कहीं आप घूमने जाते हैं तो क्या करते हैं, पूरी तैयारी करते हैं, क्यों? ताकि जहाँ हम घूमने जा रहे हैं वहाँ हमारा बढ़िया रहे, कोई चीज़ की कमी ना हो, हर एक चीज़ करते हैं। उसी तरह जो है बुढ़ापे की भी हमारे को तैयारी रखनी चाहिए। नियमित व्यायाम करना है, प्यार मोहब्बत से रहना है, मधुर वाणी में रहना है, स्क्रीनिंग रेगुलरली करनी है अपनी बीमारियों के टेस्ट होते हैं आजकल तो पैकेजेस होते हैं लैब टेस्ट के, वो हर छः महीने में कराएंगे हम। उनके एक पैकेज होता है जिसमें कि ओल्ड एज में की सारी जो बीमारियां जिससे हो सकती है बीमारियां उसका ध्यान रखना है, पौष्टिक खाना खाना है और कोई ना कोई ऐसा संगठन ज्वाइन करना है जहाँ अपने तरह के आपके लोग हों और आपस में आप बात करें, क्योंकि आजकल के पास समय ही नहीं है नई जनरेशन में और कई बार वो भी मजबूर हो जाते हैं कि भाई समय इसलिए नहीं दे पाते हैं क्योंकि आजकल जैसे काम कर रहे हैं, हस्बैंड वाइफ, बेटा और बहू दोनों काम करने गए, शाम को आते हैं थके हारे, फिर वो आराम करते हैं, तो जो वृद्ध घर में बैठे हैं वो परेशान हो जाते हैं कि भाई हमारे को कोई बात करने वाला नहीं। तो डेफिनेटली ऐसे लोग होंगे जैसे कि आपकी तरह हैं, तो वो सारे बैठ के नीचे बातें करें, आपस में समय अच्छा व्यतीत करें, ये बहुत ज़रूरी है। जैसे लाफिंग क्लब आजकल चालू होता है दिल्ली में, जैसे मैं बताऊं तो क्लब है जिसमें सीनियर सिटीज़न को फ्री मेंबरशिप देते हैं डीडीए क्लब्स में, तो उसमें सभी मिलके बातें करते हैं, मिलके किसी एक दिन खाना खाते हैं सब मिल, तो ये सारी चीज़ें आपको एक अच्छा जीवन शैली जीने में मदद करती है।
ये तो आपने वृद्धों को बताया, ये सलाह दी, लेकिन आप युवा पीढ़ी को क्या सलाह देंगे कि वो किस तरह से बुजुर्गों का ध्यान रखें ताकि बुजुर्ग स्वस्थ रहें, उनको अकेलापन महसूस ना हो, उनकी जो ज़रूरत है उसकी पूर्ति हो और उनको थोड़ा समय भी मिले?
युवा के लिए तो सबसे पहले वही ज़रूरत है जो आज पिक्चरों में भी दिखाया जाता है कि आज आप युवा हैं, कल आप वृद्ध होंगे, ये पक्का है। तो आप देख लीजिए कि आप अगर वृद्ध के साथ जिस तरह से बर्ताव कर रहे हैं, आपका बेटा ये देख रहा है कि इस तरह से ही चलता है, तो वो आपके ऊपर आएगा, वो आपके ऊपर ये आएगा। हो सकता है कि अभी तो आप अपने वृद्ध के पास, माता पिता के पास हैं और बात कर रहे हैं, आपका बेटा या बेटी तो आपके पास भी नहीं होंगे और बिल्कुल आप अकेले रह जाएंगे। तो उस समय जो होता है कि कैसे हम प्यार से रहें, ताकि हम किस लिए ये कर रहे हैं कि अपने बच्चों को दिखाएं कि अपने बुजुर्गों के साथ कैसे रहा जाता है। जो बच्चा देखेगा बोलेगा अच्छा इस तरह से रहा जाता है, चलो हम भी इस तरह से ही रहेंगे। तो ये चीजें बहुत जरूरी है कि वो अपनी जिम्मेवारी समझें और बुजुर्गों को एक भगवान की तरह माने, क्योंकि आज आप जो भी हैं, उन्हीं जो आपके आज बुजुर्ग हो गए माँ बाप जो हैं, उनकी वजह से ही आज आप जो हैं वो यहाँ पे हैं।
बिल्कुल सही कहा डॉक्टर हंसपाल आपने। आज इस बहुत ही महत्वपूर्ण विषय पर आपने हमारे श्रोताओं के साथ अपने विचार साझा किए और निश्चित तौर पर ये जो बातचीत है लाभप्रद होगी। डॉक्टर जयराज हंसपाल, आपका आकाशवाणी स्टूडियोज़ में आने पर बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत धन्यवाद।